नमस्कार वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ मोहित खान प्रोकबड़ी सीजन आठ के 98 वे दिन ट्रिपल हेडर मुकाबले खेले जाएंगे आज फैंस को एक से बढ़कर एक तीन मुकाबले देखने को मिलेंगे त्रिपल हेडर का दूसरा मुकाबला बैंगलोर बुल्स और हर्याना इस्टिलर्स के बीच खेला जाएगा ये मुकाबला रात साड़े आठ बजे से शुरू होगा दोनों ही टीम सेमी फाइनल में जगे बनाने के इरादे से मैदान में उतरेंगी और मुकाबला जीत के सेमी फाइनल का टिकेट पका करना चाहेंगी इस सीजन में अभी ग्रूप स्टेज की बात की जाए तो बैंगलोर बुल्स का एक ही मुकाबला बाकी है वहीं हर्याना इस्टिलर्स को अभी भी दो मुकाबले खेलने हैं प्रोकबटी सीजन आठ में बैंगलोर बुल्स की टीम अभी तक 21 मुकाबले खेल लिये हैं जिसमें से टीम को 10 मुकाबलों में जीत मिली है वहीं 9 मुकाबलों में बैंगलोर बुल्स की टीम को हार का सामना करना पड़ा है वहीं दो मुकाबले बैंगलोरो बुल्स के इस सीजन में टाई रहे हैं तो दूसरी और हर्याना की टीम है जिसने इस सीजन में अभी तक 20 मुकाबले खेल लिये हैं और हर्याना श्रीलर्स की टीम को 20 मुकाबलों में से 10 मुकाबलों में जीत मिली है वहीं साथ मुकाबलों में हर्याना की टीम को मुकाबला गवाना पड़ा है वहीं तीन मुकाबले हर्याना की टीम भी इस सीजन में टाई खेल चुकी है ऐसे में सेमी फाइनल की उम्मीद दोनों टीमों के लिए बरकरार हैं लेकिन आज की हार एक टीम का सफर कहीं ना कहीं खतम कर देगी। दोनों टीमों के हेट्ट वेट आकड़ों की बात की जाए तो दोनों टीमों के बीच प्रोगबट इत्यास में अभी तक पांच बार आमना सामना हुआ है। जिसमें से तीन मुकाबलों में बैंगलोरू बुल्स की टीम की जीत हुई है। वहीं दो मुकाबलों में हर्याना की टीम ने बैंगलोरू बुल्स की टीम को हराया है। आपको बता दें इस सीजर में दोनों टीमों के बीच ये दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। इससे पहले खेले गए मुकाबले में हर्याना को एक तरफा हार का सामना करना पड़ा था और उस मुकाबले में बैंगलोरू बुल्स की टीम ने 14 पॉइंटों के अंतर से मुकाबला अपने नाम किया था ऐसे में बैंगलोरू बुल्स का ये गुरूप स्टेज का आखरी मुकाबला है और टीम इस खेल को दोराना चाहेगी ताकि सेमी फाइनल की जो उम्मीद है वो बरकरार रहें वरना आज की एक हार बैंगलोरू बुल्स को इस सीजन से भार कर देगी इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट के लिए आप बने रहें वन इंडिया के साथ